नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्पागत है पेशाज 6 सितंबर सौंवार शाम 7 बजे राजस्तान की खास खबरी नीट परिक्षा की तारिक को बदलने की मांग करें चातरों को सुप्रीम कोट से जटका लगा है सुप्रीम कोट ने चातरों की सियाचिका को खारिस कर दिया है कोट के आदेश के बाद साफ हो गया है कि नीट परिक्षा 12 सितंबर कोई होगी बता दे कि CBSC एकजाम बेक अपार्टमेंट लाने वाले और जिन्होंने इंप्रूव्मेंट के लिए अपलाई किया हुआ था उन चातरों की मांग थी कि नीट परिक्षा की तारिक में बदलाव किया जाए दरसर नीट परिक्षा वाले दिन ही CBSC के इन में से कुछ पेपर्स हैं मतलब दोनों की तारिक क्लैश हो रही है पोड की तरफ से जस्टिस खानविलकर ने चातरों को टेस्टिंग एजंसी या फिर सक्षम प्रादीकारी के सामने अपनी बात रखने को का है इस तरह CBSC और नीट परिक्षाओं की तारिक में टकराब को देखते हुए नीट परिक्षा टालने की मुहीम को सुप्रीम पोर्ट से निराशा ही मिली है जैपुर्च लेके करदनी थानक शेतर से बड़ा मामला सामने आया है जहां अनुकमपा में सरकारी नौकरी पाने के लिए एक सक्ष की हत्या कर दी गए ब्रितक के भाई ने अपनी भाबी और उसके बच्चों के खिलाफ नामसद केस दर्स करवाया है पहली बार तो जब पुलिस को इसकी सूचना लगी तो पुलिस को भी इस पूरे घटना करम का भरोसा नहीं हुआ बार में जब पीडित पक्ष ने पुलिस को मार्पिट करने के सबूत सौंपे तब जाकर पुलिस ने हत्य की धराओं में केस दर्स किया पुलिस ने बताया कि जैसिंग ने अपने भाई शक्ति सिंग की मौत के बाद केस दर्स करवाया है अरोप है कि भाबी और बच्चों ने भाई के जान ले ली जैसिंग ने पुलिस को बताया कि जब भी भाई पिता से मिलने के लिए हमारे घर आते थे तो चोटों के निशान दिखाते थे जैसिंग ने पुलिस को बताया कि शक्ती संग पी अन भी बैंक में थे उनकी जगह उनकी पत्नी उनकी बेती को लगाना चाहती थी जैसिंग ने मारपीट की कई फोटो और वीडियो पुलिस को सौपी हैं सीकर चले के गरामीन इलाखे में बारवी कक्षा की नबालिक छात्रा के साथ ये वक्त द्वारा अपहरन कर बलात कर करने का मामला सामने आया है अरोप है कि अरोपी राजु ने नमक का तिजाब फैंकर पीडिता को डराया और परिजनों को जान से मारने की धमकी दी फिर अगवाकर नौईडा में अपनी बेहन की घर ले गया उसने अपने दोस्तों के साथ भी संबंद बनाने के लिए चात्रा पर दबाव बनाया पीडिता की रिपोर्ट की अधार पर पुलिस ने अरोपी को गिरफतार कर लिया अरोपी का उसके जीजवे बेहन ने भी साथ दिया चात्रा का पहरन कर ले जाने पर भी नौईडा निवासी बेहन वे बेहनोई ने उसका विरोध नहीं किया और उसे घर में शरन दे दी सडक पर ही हवाई पट्टी तयार की गई है बुद्वार यानी 8 सितंबर को सडक पर इवेहन मंत्रियों रक्षा मंत्री राजनात सिंग इसका उदखाटन करेंगे उन्होंने कहा कि बादमेर में सैने विमानों के लिए सडक पर ही रनवे तयार किया गिया है इसके लिए भारतिय रास्ट्रिय राजमार्ग प्रादी करने वायु सेना के अधिकारियों के साथ मिलकर तैय समय से पहले ही इसे पूरा कर लिया है उद्यपुचिले की थाना परताप नगर पुलिस ने जान से मारने की धमकी देकर एक करोड रुपे की फिरोत्ती मांगने के मामले में बैडवास निवासी अभियुक्त विकरम सिंग को गिरफतार किया है पुलिस ने बताया कि 20 अगस्त को प्रजापती नगर सुन्दरवास निवासी 24 वर्षे विश्नु प्रजापत ने रिपोर्ट दी कि रात 9 बची उसके मारबल पर एक फोन आया फोन करने वाले ने अपना नाम विकरम सिंग बताया और धमकाते होए कहा कि तू घर से निकल इतने चाको मारूंगा कि तेरी साथ पेडियां याद करेंगी उसने तीन-चार बर फोन किया और अपने साथियों से भी धंकी वे गाली दिलवाई वे जान से मानने की धंकी दे कर कहा सुबह 11 बस तक एक करोड रुपे नहीं दिये तो तेरे पूरे परिवार को जान से खतम कर दूँगा उद्यपुचले के परसाथानाक्षेतर से बड़ी खबर सामने आई है जहां एक चचेरे भाई ने अपनी बेहन पर तलवार से हमला कर घंबी रूप से खायल कर दिया परिजनों ने युवदी को अस्पताल में भर्ती करवाया है सूशना पर पहुंची पुलिस ने बताया कि बेहन के नाते जाने पर खुनस खाय चचेरे भाई संजे ने पिपली भी निवासी अपनी बेहन रेखा पर तलवार से हमला कर दिया पुलिस आरूपी की तलाश कर रही है सुप्रीम कोट की तरफ से केंदर सरकार को फटकार लगाए गई है इसमें सुप्रीम कोट ट्रिब्यूनल, सुधार एक्ट और न्युक्तियों में हो रही देरी को लेकर केंदर पर बरसा है चीफ जस्टिस एनवी रमना ने कहा कि हमें लगता है कि केंदर को इस अदालत के पैसले का कोई सम्मान नहीं है फिलहाल कोट ने मामले के सनवाई को अगले सोंवर तक के लिए टाल दिया है साथी अवमानना की कारवई की चितावनी भी दी अब सुप्रीम कोट ने केंदर को ट्रिबूनलों में न्युक्ति के लिए एक हफ्ते का वक्त दिया है कहा है कि हमें उमीद है कि केंदर न्युक्तियों के आदेश चारी करेगा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर केंदर ने निक्तिया नहीं की तो अदालत आदेश चारी करेगा चीफ जस्टिस ने कहा कि लगता है कि केंदर को इस अदालत के फैसलों का कोई सम्मान नहीं है केंदर कोर्ट के धैर्या की परिक्षा ले रहा है चीफ जस्टिस ने जज्जों की निफ्ती के मामले में केंदर सरकार की तारिख भी की बीका ने चले के शिरीड उंगरगर्थानक शेतर के गाम उद्रासर में कोरोना के बाद से लॉक्ड़ॉन में युवक पवन का बिजनेस इतना तबाह किया कि आर्थिक संकत में आ गया पिछले कुछ समय से गाम में रह रहे इस युवक ने आर्थिक तंगी के चलते सिसाइड कर लिया पुलिस ने बताया कि पवन ब्रामन दूसरे शहर में बिजनेस करता था लॉक्ड़न में बिजनेस चौपट हो गया नौकरी भी नहीं मिली ऐसे में गाम में अपने घर पर आ गया पिता नहीं होने के कारण पवन पर समाजिक जिम्मेदारियां भी बहुत थी कोरोना में कोई नया काम नहीं मिलने से वो इतना परेशान था कि घर के पास ही बने एक कुंड में छलांग लगा दी पुलिस ने शव का पोस्ट मार्टम करवा कर शव परीजनों को सौप दिया अलवर चले के किशनगडबास थानक शेतर में फ्रॉड कर महिला के बैंक खाते से 99,487 रुपे पार करने का मामला सामनी आया है पुलिस ने बताया कि पीडिता के बेटे ने थाने में रिपोर्ट देते हुए बताया कि इसकी मार्टा के मुबाइल पर SMS आया था SMS पर क्लिक करने के बाद बैंक खाते से रुपे गायब हो गए पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है जलोर चले के रानी वाड़ा थानक शेतर में अपने पीहर से दो दिन पहले लापता हुई विवाहिता का शव मिलने से संसनी पैल गई सुषना पर पहुंची पुलिस ने शव को अस्पिताल की मोर्चरी में रखवाया है पुलिस ने बताया कि विवाहिता का शव बंधर बांध के बहाउक शेतर में जाडियों में मिला है पर इसलों ने दांतवारा गाम के एक ये वक पर हत्या की अशंका जताई है पुलिस मामले के जाँच में जुट गई है ताजा तरीन खबरों के लिए फाइटर न्यूस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूस अपडेट होते ही आपके फोन की घंटी बच जाए पुलिस मामले के जाएटर न्यूस अपडेट है